नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। चार तारीख को election है और इस election वाले दिन Presiding Officers के पास बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं। उन जिम्मेदारियों को किस तरह से पूरा करना है और पोल डे को किस तरह से सफल बनाना है, उसके लिए Presiding Officers को कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान अवश्य रखना है। तो इस वीडियो में जानेंगे हम उसी को कि Presiding Officers को किस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा तरीके से और ध्यानपूर्वक करना है। लेकिन उससे पहले अगर आप ShikshaPravah पर पहली बार आए हैं और आपने ShikshaPravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ShikshaPravah को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की अपडेट्स के लिए। और बाकी CBSE sample paper, model test paper, subject related notes, result और बाकी CBSE updates के लिए। शुरू करते हैं। तो सबसे पहले Presiding Officer को अपने साथ एक diary लेकर के जाना है और diary में B U C U number को नोट कर लेना है। सेकेंड, तीन या चार strip seal A B C D, green paper seal तथा स्पेशल टैग मिलेंगे। इन सभी के नंबर तुरंत अपनी diary में नोट कर लें और जो भी यूज़ हो जाएं उनके आगे यूज्ड लिख लें। इसी के साथ जो बचेंगी उन सभी को अनयूज्ड करके लिख लें। नेक्स्ट, टेंडर वोट बीस मिलते हैं। फर्स्ट Polling Officer ध्यान से परिचय पत्र को देखें ताकि बीस के बीस जो टेंडर वोट हैं जैसे आए हैं वैसे के वैसे वापस चले जाएं। जिस लिफाफे में टेंडर वोट बीस के बीस वापस आए हैं उसके ऊपर अनयूज्ड टेंडर वोट लिख दें और दूसरा जो लिफाफा है उस पर वाइट प्लेन पेपर पर नील लिख करके उस लिफाफे के अंदर रख दें। लिफाफे के ऊपर लिख दें यूज्ड टेंडर वोट नील। याद रखें स्टेटरी के जो पांच और नॉन स्टेटरी यानी कि जो आपको ग्रीन पांच ग्रीन लिफाफे और जो आपको येलो इलेवन लिफाफे मिलेंगे उनके अंदर कोई भी लिफाफा अंदर से खाली ना जाए। अगर कुछ भी नहीं है तो वाइट प्लेन पेपर पर नील लिख करके लिफाफे के अंदर रख दें। बी यू और सी यू के कनेक्शन की तार लंबी होती है, उसे बी यू की टेबल की टांगों पर टेप से लपेटकर कस करके बांध दें। थर्ड Polling Officer की तरफ गैप ना रखें, तार पर वोटर्स का हाथ या पैर पड़ सकता है और कनेक्शन ढीला हो सकता है। इसके बाद जो फर्स्ट Polling Officer के पास मेल फीमेल की अलग से लिस्ट होती है उसको क्लियर कर दें, मार्क करता रहे मेल फीमेल टोटल हो रहे हैं। आपसे कई बार मेल फीमेल का डेटा मांगा जा सकता है आठ से नौ के बीच, और उसके बाद हर घंटे हर दो घंटे में आपसे मेल फीमेल पूछा जाएगा, तो उसके डेटा को अपने पास प्रिपेयर्ड रखें।
सेकंड Polling Officer को बोल दीजिए कितने 18 से 21 उम्र के वोटर आए हैं, इसको नोट करते रहें क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है। वीएस जो वोटर स्लिप होती है और जो एपिक कार्ड यानी कि वोटर आईडी कार्ड से कितने लोगों ने वोट दिया है, सेकंड Polling Officer हर रजिस्टर वोटर्स के पेज के नीचे टोटल करता जाए, इस चीज़ को भी पूछा जा सकता है। इसके अलावा रजिस्टर्ड वोटर्स पर सेकंड Polling Officer वोटर्स के पूरे सिग्नेचर ले लें। जितने भी लोग वोट डालने आ रहे हैं वो अपने सिग्नेचर को पूरा करें, सही से सिग्नेचर करें और अंगूठा लगाएँ, इस चीज़ का ध्यान रखा जाए। थर्ड Polling Officer एक बड़ी सुई ले आए तो बहुत ही अच्छा है, अदरवाइज प्रिजाइडिंग अपने साथ लेकर के जा सकता है या टीम का कोई भी मेंबर लेकर के जा सकता है, जिससे कि वोटर स्लिप को उसमें डालते रहें। पचास या सौ होने पर उन्हें धागे से बांधकर अलग रखते जाएँ। चार बजे से presiding diary accounts of votes यानी कि सेवनटीन सी को भरना शुरू कर दें क्योंकि इसमें बहुत टाइम लगता है। सेवनटीन सी में एजेंट्स के सिग्नेचर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और एक एक कॉपी उनको ज़रूर दे दें। ध्यान रहे Presiding diary और सत्ताईस सी की तीन तीन कॉपी बनाएँ, एक तो सेक्टर ऑफिसर को दे देना होगा और एक डिपॉजिट सेंटर वाले ले जाएँगे और एक को अपने पास भविष्य के लिए सुरक्षित रखें। एक छोटी कैंची, छोटी हथौड़ी, स्टेपलर, मोटी वाली छोटी कीलें ले जा सकते हैं क्योंकि काम आ सकती हैं। वोटर कंपार्टमेंट तैयार करने में इनकी ज़रूरत पड़ सकती है। इसके अलावा उंगली में जो काली स्याही लगती है उसको मिस ना करें, उसको ज़रूर लगाना है। हो सकता है वोटर्स के बाहर निकलते ही ऑब्जर्वर या तो ऑब्जर्व करे या तो पत्रकार उस निशान को चेक कर सकते हैं, इसलिए सेकंड Polling Officer नियम अनुसार उसको लगाए और थर्ड Polling Officer उसको चेक जरूर करे, तभी वोटर स्लिप को हाथ में पकड़े। कोई भी चुनाव उम्मीदवार आए उसको नमस्ते करने का ही जवाब देना है, उससे बहुत ज़्यादा बातें नहीं करनी है, आराम से अपनी सीट पर बैठे रहना है। किसी को भी वोटर कंपार्टमेंट में जाने की इजाज़त ना दें, सिवाय वोटर्स के या फिर स्पेशल केस में कोई कंपेनियन भी भेजा जा सकता है। तीन बजे के बाद Polling Officer सुस्त होने लगते हैं, उन्हें बिल्कुल भी सुस्त ना होने दें, इससे गलती होने की उम्मीद बढ़ जाती है। एजेंट्स के अपॉइंटमेंट लेटर ध्यान से चेक करें और उम्मीदवार के सिग्नेचर टैली करना ना भूलें। सबसे महत्वपूर्ण बात, बीसीसीयू कनेक्शन हो या मॉक पोल, बाहर शोर हो रहा हो या मॉक पोल सर्टिफिकेट भरने का समय हो, एजेंट्स का अपॉइंटमेंट लेटर लेने का समय हो या Presiding diary 17 सी भरने का समय हो, कुछ भी हो, हड़बड़ाहट नहीं दिखानी है, जल्दबाजी नहीं करनी है, घबराना नहीं है। सभी लिफाफों को election से एक दिन पहले ही घर ले जाएँ और तैयार कर लें, बल्कि पैकेट नंबर थर्ड के लिफाफे भी अगर हो सके तो घर पर ले जाएँ और घर से बना करके ले आएँ।
ध्यान रहे, मॉक पोल समाप्त होते ही किसने कितने वोट डाले हैं उसको नोट कर लें। गिनती सही होनी चाहिए, क्लोज का बटन दबा दें, सब एजेंट्स को बुला करके टोटल चेक करवा दें, फिर उसके बाद क्लियर कर दें। क्लियर करने के बाद स्विच ऑफ करना ना भूलें और उसके बाद सीलिंग शुरू कर दें। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें जिनका ध्यान प्रिजाइडिंग को रखना है। आशा करती हूँ वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, आपके लिए यूज़फुल रही होगी। तो वीडियोस को अपने साथियों के साथ शेयर करना नहीं भूलना है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है इसी तरह की बाकी वीडियोस के लिए।